तो गाइज आज की video बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, इस video को बड़ा ध्यान से देखिएगा। आज हम इस video में समझने जाएंगे audience targeting, मतलब फेसबुक की जो detailed targeting होती है वो आज हम इस video में देखने जाएंगे। जैसे कि हमको जो भी एडवर्टीजमेंट दिखती है वो क्यों दिखती है, आपको अगर किसी यूज़र को टारगेट करना है, किसी भी बिजनेस के लिए आपको Targeting करना है तो वो कैसे होती है, लाइक कितने टाइप से detailed targeting करी जाती है या उसका मतलब क्या है, यह हम आज इस video में समझने जाएंगे। So hello guys, my name is Himanshu Tiwari, welcome to our WsCube Tech YouTube channel. जैसे ही गाइस मैंने बताया कि आज हम इस video में detailed targeting डीप में देखने जाएंगे कि एक्चुअल में होता क्या है, किस तरीके से हम इसको यूज कर सकते हैं। यहाँ पर मैं कैंपेन क्रिएट करता हूँ, मैं ट्रैफिक कैंपेन लिया, then just click on the continue, then just then directly मैं यहाँ पर एड सेट में आता हूँ। एड सेट में आने के बाद नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पर audience targeting का ऑप्शन दिखेगा और यहाँ पर आप देख रहे हैं ये detailed targeting का ऑप्शन है। अब देखिए गाइस, ये स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक पॉइंट बता देता हूँ। Facebook Ads के अंदर पूरी एडवर्टीजमेंट इसी चीज़ पे डिपेंड होती है। अगर आपका ये सेक्शन detailed targeting गलत हुआ तो पूरा इफेक्ट आपको रिजल्ट पे जाएगा, उससे आपका बजट भी एग्जॉस्ट होगा और आपको क्वालिटी रिजल्ट भी नहीं आएगा। इस चीज़ को आप दिमाग में बैठा लीजिएगा, है ना। यहाँ पर मैं जाता हूँ, यहाँ पर मैं एडिट करता हूँ। आप एडिट करते हैं यहाँ पर, then browse पे जाते हैं तो आपको तीन चीज़ें दिखती हैं, एक डेमोग्राफिक, दूसरा आपका बिहेवियर, तीसरा आपका इंटरेस्ट। ठीक है, तीन चीज़ यहाँ पर आपको दिख रही है। डेमोग्राफिक इन द सेंस क्या होता है, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल जैसे कि मैं हूँ तो यहाँ पर लाइक हम लोग क्या करते हैं, हमारी प्रोफाइल पे जो भी डेटा मेंशन करते हैं, ठीक है, उसके बेस पे यहाँ पर लाइक फेसबुक एडवर्टीजमेंट दिखाता है। तो डेमोग्राफिक का मतलब क्या हो गया, जो भी हमारी पर्सनल इन्फॉर्मेशन होती है, हमारी जो लाइफस्टाइल होती है, हमारी जो इनकम्स होती है, हाउस होल्ड इनकम होती है, ठीक है, हमारी जो एक्टिविटी होती है जो हम प्रोफाइल के थ्रू करते हैं, उसको हम कहते हैं डेमोग्राफिक। वो डेमोग्राफी बेस्ड ऑडियंस को एडवर्टीजमेंट दिखाता है। जैसे यहाँ पर आप देखिए क्या मतलब है, नीचे क्या लिखा है, rich people based on education, based on employment, household and lifestyle detail, some data is available for the US only, वो इनकम डेटा है। ठीक है, अब यहाँ पर like based on the education employment मतलब क्या, लाइक अगर फॉर एग्जांपल मेरी कोई प्रोफाइल है, वहां पर मैंने मेंशन करा है लाइक uh, मैं मैंने एमबीए करा है, मैं आईआईएम से पास आउट हूँ, मेरा लाइक ग्रेजुएशन है, एक्स वाई जेड, जो भी मेरे एजुकेशन डिटेल है मैंने अपनी प्रोफाइल में मेंशन करी है। कोई भी एडवर्टाइजर अगर Targeting करता है कि एमबीए वाले पास आउट बंदों को एडवर्टीजमेंट दिखाना है, तो अगर मैं उसमें आ रहा हूँ तो मुझको एडवर्टीजमेंट दिखेगा। That is the meaning of demographic audience. As it is employment, employment in the sense like मैंने अगर मेंशन करा है कि like I am working with ABC company, ठीक है, सो वहां पर जो एबीसी कंपनी है या मेरी जो प्रोफाइल है उस प्रोफाइल के बेस पे लाइक मुझको एडवर्टीजमेंट दिखना स्टार्ट होती है।
राइट। देन आते हैं हम इंटरेस्ट। अब इंटरेस्ट क्या होता है गाइस, हमारा इंटरेस्ट मतलब कि हम किस टाइप के पेजेस को फॉलो कर रहे हैं या किस पाई, अ, किस टाइप के पेजेस को हम लाइक कर रहे हैं, ये, ये टोटली किसके अंदर आता है गाइस, इंटरेस्ट के अंदर। मतलब हमारी जो एक्टिविटी है, ठीक है, वो पूरी बेस्ड होती है आपके इंटरेस्ट के ऊपर। अब देखिए यहाँ पर क्या लिखा है, reach specific audience by looking at their interest activities the pages they have like and closely related topic. या किसी टॉपिक या कोई पेजेस को लाइक कर रहा है, फॉलो कर रहा है, लाइक यूजर एंगेज है पर्टिकुलर उस पेजेस के साथ या टॉपिक के साथ, उस कंटेंट के साथ, तो वो इंटरेस्ट की लाइक Targeting में आ जाता है। बिहेवियर का मतलब क्या होता है guys, like rich people based on the purchasing behaviour. मतलब कि अगर मुझको फेसबुक पे कोई भी एडवर्टीजमेंट दिखी, देखने के बाद लाइक मैंने उसके कॉल टू एक्शन पे क्लिक करा और मैं दूसरी वेबसाइट पे गया, वहां से अगर मैंने प्रोडक्ट परचेज करा तो मेरा एक परचेजिंग बिहेवियर हो गया। वो किसके अंदर आता है गाइस, वो आपका बिहेवियर पार्ट के अंदर आता है, राइट। तो लाइक बिहेवियर के अंदर आपका परचेजिंग बिहेवियर, आप कौन सा मोबाइल डिवाइस चला रहे हैं, आप मोबाइल डिवाइस के अकॉर्डिंग भी यूजर को टारगेट कर सकते हैं, ऑपरेटिंग सिस्टम के अकॉर्डिंग आप टारगेट कर सकते हैं। मतलब बिहेवियर के अंदर क्या क्या आएगा, देखिए rich people based on the purchase behaviour और intent, device usage and more, ठीक है। यहाँ पर भी कुछ डेटा है जो यूएस बेस्ड है, ठीक है, उसको हम समझेंगे आगे, ठीक। तो ये तीन तरीके होते हैं फेसबुक की जितनी भी ऑडियंस आपने देखी होगी पहले या आप लाइक इन फ्यूचर में देखेंगे तो ये आपके तीन ऑडियंस होगी, डेमोग्राफिक, इंटरेस्ट और बिहेवियर। इन तीनों के बेस पे ही लाइक यहाँ पर हमको एडवर्टीजमेंट दिखती है और हम किसी को एडवर्टीजमेंट दिखा सकते हैं या टारगेट कर सकते हैं। अब तीनों में क्या-क्या पॉइंट्स हैं वो हम देखते हैं। अब तीनों में किस-किस टाइप के ऑडियंस है वो हम यहाँ पर देखते हैं। जैसे यहाँ पर मैं डेमोग्राफिक पे गया, डेमोग्राफिक पे जाने के बाद देखिए एजुकेशन, एजुकेशन में आपको कैसा रहेंगे, education level, associate degree, college, college graduation, doctorate, high school, in college, in grad school, in high school, master degree. अब देखिए इसको सबसे अच्छा समझने का लाइक तरीका क्या है, तरीका इन द सेंस जैसे मास्टर डिग्री है, मास्टर डिग्री में आप देखेंगे तो आपको वहां पर साइड में देखिए आप ऑडियंस साइज आपको दिखा रहा है, इसकी ऑडियंस साइज है, ये ऑडियंस साइज पूरी वर्ल्ड वाइड होती है, ना कि किसी स्पेसिफिक लोकेशन की बता रहा है। डेमोग्राफिक के अंदर है डिस्क्रिप्शन। अब देखिए गाइस, हमको कभी भी अगर कोई भी ऑडियंस टारगेट करना है तो हमको स्पेसिफिक उस ऑडियंस का डिस्क्रिप्शन पढ़ना ही होगा। जब तक हम उस ऑप्शन का डिस्क्रिप्शन नहीं पढ़ेंगे तब तक कोई भी सेंस नहीं है। अब जैसे यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में क्या लिखा है guys, people who indicate their highest education level as master degree, ठीक है, मतलब कि लाइक जितने लोगों ने अपनी प्रोफाइल में मेंशन करा है कि उनके हाईएस्ट एजुकेशन लेवल क्या है, मास्टर डिग्री है, केवल उन्हीं को एडवर्टीजमेंट दिखेगा। देन फिर आप नीचे आएंगे तो आपको अगर और कुछ देखना है तो यहाँ पर आप जैसे फाइनेंशियल है तो ये जो यहाँ पर इनकम का डेटा है। अब इनकम का डेटा में देखिए ये यूएस का, ये यूएस स्पेसिफिक डेटा है, इसमें India का या किसी कंट्री का कुछ भी हाथ नहीं है। अब India या किसी भी कंट्री का आप डेटा यूज नहीं कर सकते क्योंकि ऑप्शन नहीं है यहाँ पर।
ठीक, पेरेंट्स, आपको पेरेंट्स टारगेट करना है कि लाइक यहाँ पर देखिए parents all, new parents zero to twelve month, मतलब लाइक ऐसे पेरेंट्स जिनका भी बेबी हुआ है और बेबी की एज अभी जीरो से ट्वेल्व मंथ है, उन पेरेंट्स को आप टारगेट कर सकते हैं। Parents with adult children eighteen से ट्वेंटी सिक्स, ठीक है, आप पेरेंट्स को भी यहाँ पर आप टारगेट कर सकते हैं। लाइक यहाँ पर रिलेशनशिप स्टेटस, लाइक जो लाइक सिविल यूनियन है या कॉम्प्लिकेटेड है या डाइवोर्स्ड है, डोमेस्टिक पार्टनरशिप है, एंगेज्ड है, इन रिलेशन मैरिड है, यहाँ पर इस टाइप से आप रिलेशनशिप को भी टारगेट कर सकते हैं। लाइक हम अपनी प्रोफाइल में मेंशन करते हैं कि मैरिड है कि सिंगल है, वो डेटा फेसबुक के पास पूरा सिक्योर रहता है, उसके बेस पे हमको एडवर्टीजमेंट दिखती है। तो यहाँ पर वर्क पे जाएंगे तो वर्क पे आपको तीनों चीज़ एम्प्लॉयर, इंडस्ट्री, इंडस्ट्री वाइज जाएंगे, लाइक एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस, अगर कोई यूजर पर्टिकुलरली यहाँ पर एडमिनिस्ट्रेशन में जॉब कर रहा है तो उनको एडवर्टीजमेंट दिखेगा। अब जैसे इसका डिस्क्रिप्शन पढ़िए, क्या लिखा है यहाँ पर, people with roles in administration example include, कोई सेक्रेटरी है, ठीक है, कोई एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट है, कोई ऑफिस मैनेजर है, तो उनको आपका एडवर्टीजमेंट दिखेगा। ये पूरा पार्ट डेमोग्राफिक के अंदर होता है स्पेसिफिक। यहाँ पर अगर मैं इंटरेस्ट पे आऊंगा तो इंटरेस्ट में मेरे को बिजनेस एंड इंडस्ट्री, अब जैसे बिजनेस एंड इंडस्ट्री, अब इसके अंदर आपको कई सारे पार्ट दिख रहे हैं, एडवर्टाइजिंग, एग्रीकल्चर, आर्किटेक्चर, एविएशंस, फिर बैंकिंग के अंदर कुछ सब पार्ट्स है, बिजनेस, कंस्ट्रक्शन, अब ये सारे पार्ट्स है किसके अंदर, इंटरेस्ट के अंदर। अब जैसे यहाँ पर मैं जाता हूँ फॉर एग्जाम्पल आर्किटेक्चर, ठीक है, अब इसका डिस्क्रिप्शन पढ़िए आप, क्या लिखा है यहाँ पर, people who expressed an interest in like pages related to architecture, ऐसी ऑडियंस जिन्होंने आर्किटेक्चर के पेजेस रिलेटेड लाइक फॉलो करा है या लाइक कर रहे हैं, कंटेंट को पसंद कर रहे हैं, ठीक है, उन ऑडियंस को आप एडवर्टीजमेंट दिखाएंगे। तो गाइस ये पूरी ऑडियंस आपकी इंटरेस्ट बेस्ड रहती है। देन इसके अंदर आपको बहुत सारे ऑप्शन दिखेंगे, एंटरटेनमेंट है, फिर फैमिली रिलेशनशिप है, फिटनेस एंड वेलनेस है, फूड एंड ड्रिंक है, हॉबीज है एंड एक्टिविटीज, बहुत सारे पार्ट्स हैं, shopping, fashion, sports and outdoors, right, ये पूरा इंटरेस्ट वाला पार्ट है। अब बिहेवियर पे आते हैं। बिहेवियर का मतलब क्या है कि लाइक जैसे कि फॉर एग्जांपल देखिए बिहेवियर, अब परचेज बिहेवियर, परचेज बिहेवियर पे मैं गया परचेज विद ऑफर। अब इसके अंदर देखिए कितने सब पार्ट्स हैं यहाँ पर, ठीक है। अब इसको यहाँ पर पढ़िए क्या लिखा है यहाँ पर, इसका description, people who are more likely to purchase with an offer, मतलब कि लाइक ऐसी ऑडियंस जो परचेज, मतलब जो परचेज करते हैं प्रोडक्ट मतलब ऑफर के साथ, ठीक है। जैसे फेसबुक पर एडवर्टीजमेंट दिख रहा है up to thirty percent off, fifty percent off, अगर वो ऑफर देख के मैं एंगेज हुआ हूँ, मैंने प्रोडक्ट परचेज करा है, तो मैं इस कैटेगरी के ऑडियंस में आ जाऊंगा, ठीक है। ये बेसिकली ये वाली ऑडियंस जब आप सेल्स की एड चलाते हैं, कन्वर्जन्स की एड चलाते हैं, तो ये वाली ऑडियंस बहुत ज़्यादा हेल्पफुल करती है Targeting में। कंज्यूमर क्लासिफिकेशन है, डिजिटल एक्टिविटीज़ है, एक्सपर्ट्स है, ठीक है, मोबाइल डिवाइस यूजर, ठीक है। अब डिवाइस वाइज करना है तो जैसे ब्रांड है, डिवाइस बाय ब्रांड। अब इसे मेरे को एप्पल की ऑडियंस टारगेट करनी है, आईपैड वन, यहाँ पर मैं स्पेसिफिक मोबाइल डिवाइस मतलब फ़ोन का डिवाइस भी स्पेसिफिक टारगेट कर सकता हूँ। ये क्वालिटी होती है फेसबुक की Detailed Targeting के अंदर, और उसके अंदर ये बिहेवियर का पार्ट है, राइट। अब मेरे को यहाँ पर स्पेसिफिक कोई फ़ोन को टारगेट करना है तो मैं स्पेसिफिक फ़ोन भी कर सकता हूँ, जैसे ओप्पो का है, टेक्नो का है, सैमसंग का कोई मेरे को यहाँ पर मॉडल टारगेट करना है, सारे मॉडल्स आ जाएंगे सैमसंग के, मैं स्पेसिफिक मॉडल भी यहाँ पर टारगेट कर सकता हूँ, राइट। तो ये पार्ट आ गया आपका बिहेवियर का, मैं कर सकता हूँ। अब जैसे सैमसंग गैलेक्सी लाइक एस एट, मेरे को ये टारगेट करना है। अब उसका डिस्क्रिप्शन आप पढ़िए क्या लिखा है, people who are likely to own Galaxy S eight mobile devices, मतलब जो लोग फेसबुक चला रहे हैं और जिनका डिवाइसेस सैमसंग गैलेक्सी एस एट है उनको आप अपना एडवर्टीजमेंट दिखा सकते हैं। अब देखा इस लाइक जो मोबाइल बेस्ड कंपनी होती है वो क्या करती है कि लाइक कोई मेरा नया फ़ोन लॉन्च होने वाला है तो मैं लाइक उस प्राइस रेंज के जितने भी फ़ोन्स होंगे मैं उनको टारगेट कर सकता हूँ। कि लाइक बहुत सारे ऑडियंस होती है कि लाइक वो अपने फ़ोन को एक्सचेंज कराना चाहते हैं या अपग्रेड कराना चाहते हैं दूसरे मॉडल के साथ या फिर दूसरे फ़ोन के साथ। लाइक जब भी मेरे को अगर इस टाइप की ऐड चलानी है तो मैं इस टाइप से ऑडियंस को टारगेट करूंगा, राइट। तो ये ये तीन चीज़ें होती हैं गाइज आपके Detailed Targeting के अंदर, एक आपका डेमोग्राफिक, दूसरा आपका इंटरेस्ट, तीसरा आपका बिहेवियर, ठीक। अब इसको हम और डिटेल में पढ़ेंगे, कुछ केस स्टडीज में लेके आऊंगा, ठीक है, जिससे आपको समझ में आएगा। अगर होगा तो हम कुछ लाइव सिनेरियोज हम यहाँ पर समझेंगे। अगर पर्टिकुलरली कोई इंटीरियर का business है, कोई एजुकेशन बेस्ड क्लाइंट है, तो उनकी आप Targeting कैसे कर सकते हैं वो भी डीप में, तो उसको हम डिटेल्ड में आने वाले वीडियोज में समझेंगे। So guys in this video इतना ही, फिर मिलता है आपसे नेक्स्ट video में। Till then thank you, take care, bye bye.